नमस्कार दोस्तों, हम लोग samany hindi के अंतर्गत संधि का अध्ययन कर रहे थे और इस क्रम में हम लोगों ने स्वर संधि के अंतर्गत दीर्घ स्वर संधि और गुण स्वर संधि के बारे में अध्ययन कर लिया था और इसी क्रम में आज हम लोग वृद्धि स्वर संधि के बारे में अध्ययन करेंगे और वृद्धि स्वर संधि को हम बहुत ही इजी वे में आपको समझाने का प्रयास करेंगे और इस वीडियो के अंत में आपको हम वृद्धि स्वर संधि पहचानने की ट्रिक भी बताएंगे, तो आप बने रहिए हमारे वीडियो के साथ अंत तक। और चलिए चलिए देख लेते हैं सबसे पहले वृद्धि स्वर संधि की परिभाषा क्या कहती है। हम लोगों ने इससे पहले जाना था कि जो संधि होती है दो वर्णों का मेल संधि कहलाती है। अब जो उसमें प्रथम शब्द है इसका अंतिम वर्ण और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण दोनों मेल करके एक नया विकार उत्पन्न करते हैं और इसी को संधि कहते हैं। तो वृद्धि स्वर संधि में है कि यदि किसी आ या आ के बाद ए या ए आए तो उत्पन्न विकार ए हो जाता है। इसको हम लोग मात्रा के रूप में ऐसे लिखते हैं, ए हो जाता है। तथा यदि ओ या औ आए तो उत्पन्न विकार औ हो जाता है, जिसको हम लोग मात्रा के रूप में ऐसे लिखते हैं, हो जाता है। परिभाषा बहुत ही आसान है, इसको केवल एक बार समझना है। कहने का मतलब है यदि किसी प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण आ या आ हो के बाद ए या ए आए तो मतलब कि जो द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण हो ए या ए हो तो उत्पन्न विकार ए हो जाता है, जिसको हम लोग मात्रा के रूप में ऐसे लिखते हैं। और प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण आ या आ हो उसके बाद ओ और ए हो औ हो जाए तो औ हो जाता है, उत्पन्न विकार औ हो जाता है। इसका पहली कंडीशन हम लोग देख लेते हैं कि यदि आ या आ के बाद ए या ए आए तो जो विकार होगा वो क्या होगा, ए होगा। इसको हम लोग मात्रा के रूप में ऐसे लिखते हैं। इसका हम लोग उदाहरण देख लेते हैं, जैसे सदा धन एव, इसमें से हम निकालेंगे आ। यहाँ पे आ दिख रहा है जो प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण है, यहाँ से स्वर क्या है आ।
और यहाँ पे ए, ये दोनों का मेल होगा तो हो जाएगा ए। यहाँ पे हमने बताया कि आ और ए मिलके ए हो जाता है, इसको हम लोग इस तरह मात्रा लगाते हैं। यहाँ पे क्या बचेगा, सद, हलंत लगाया हमने क्योंकि आ यहाँ से निकल गया है, और यहाँ वा। अब ये मिलेगा, ये स्वर है, इसको पूरा कर देगा और इसकी मात्रा लगाएंगे सदैव, यानी सदैव में कौन सी संधि है, वृद्धि स्वर संधि। अब आपके एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, देखिए संधि से दो तरह के क्वेश्चन आते हैं। पहला तो आपसे पूछ लेगा कि सीधा सीधा कि सदैव में कौन सी संधि है, कौन सी संधि है। अब चार ऑप्शन आपके सामने होंगे, सीधा आपको पहचानना होगा कि सदैव में कौन सी संधि है। उसके लिए आप क्या करेंगे कि सदैव का आप संधि विच्छेद करेंगे, तब आप पहचानेंगे। लेकिन दूसरे टाइप का क्वेश्चन क्या आता है कि आपसे पूछेगा कि सदैव का संधि विच्छेद है, चार संधि विच्छेद आपसे दिया रहेगा आपके ऑप्शन में। एक ऑप्शन में ये रहेगा सदा धन यो, दूसरे में हो सकता है बदल दे सदा धन एओ, या ऐसे ऐसे करके चार ऑप्शन दिया रहेगा। तो उसमें से आपको पहचानना रहेगा कि सदैव का शुद्ध जो संधि विच्छेद होता है वो क्या होता है। तो संधि से दो तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी वीडियो के अंत में हम आपको जो है वृद्धि स्वर संधि पहचानने की ट्रिक भी बताएंगे। तो चलिए और कुछ उदाहरण देख लेते हैं। जैसे सदैव है, ऐसे दूसरा देखते हैं तथा धन एव। ये दोनों एग्जाम्पल एग्जाम, एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं। वही सीधा प्रोसेस, यहाँ से आ निकाला, यहाँ से ए, दोनों मिलके हो जाएंगे ए, यहाँ बचेगा तथ, हलंत लगाएंगे, यहाँ वा, ये हो जाएगा तथैव। इसी प्रकार आप जो है बुक से और भी एग्जाम्पल लेकर इसको जो है सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। इसलिए बताया जा रहा है कि आपको अच्छे ढंग से याद रहे, जब एग्जाम हॉल में आपसे पूछा जाए तो आप उसका संधि विच्छेद कर सकें। क्योंकि हमने बताया संधि से दो तरह के क्वेश्चन पूछते हैं। एक तो ये दे देगा तथ्यों में कौन सी संधि है, तब आपको विच्छेद करके उसे देखना पड़ेगा। और कभी-कभी पूछ लेता है कि सदैव का शुद्ध संधि विच्छेद क्या होगा। तो इस तरह सॉल्व करे रहेंगे तो आपको दोनों क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाएंगे। और एक एग्जाम्पल देख लेते हैं इसका, यहाँ लिख देते हैं महाधन ऐश्वर्य।
अब यहाँ से देखिए, महा से हमने आ लिया और यहाँ पे क्या है, ए, दोनों का मेल होगा, यही बनेगा ए, यहाँ बचेगा माह, क्योंकि हमने यहाँ से आ निकाल लिया है, यहाँ बचेगा ये शब्द। अब इसकी मात्रा चढ़ेगी, हा को सबसे पहले पूरा करेगा, स्वर है और मात्रा लगेगी, क्या हो जाएगा, महेश्वर्य। कौन सी संधि है, वृद्धि स्वर संधि। तो इस प्रकार से बुक से आप लोग जो है प्रैक्टिस कर लेंगे। अब दूसरी कंडीशन हम लोग देखते हैं कि इसकी दूसरी कंडीशन क्या है। दूसरी कंडीशन में, दूसरी कंडीशन क्या है कि यदि आ और आ के बाद ओ या औ आए तो, ओ या औ आए तो उत्पन्न विकार क्या हो जाता है, औ हो जाता है। इसको हम लोग मात्रा के रूप में ऐसे लिखते हैं। ठीक, अब इसका एक दो एग्जाम्पल देख लेते हैं हम लोग। जैसे वन धन औषधि। अब यहाँ पे ना में आ लगा हुआ है, ये एक व्यंजन है, लेकिन जो व्यंजन होते हैं स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं। सभी व्यंजन में अगर पूर्ण व्यंजन लिखा है तो वहाँ पे स्वर होता है। यहाँ से आ होगा और यहाँ ओ, ये दोनों मिलके क्या हो जाएंगे, औ। यहाँ पे क्या बचेगा, वन, हलंत लगेगा और यहाँ पे सधी। ये आ ना को पूरा करेगा और मात्रा लगेगी, क्या हो जाएगा, वनौषधि। कौन सी संधि है, वृद्धि स्वर संधि। ये पहला एग्जाम्पल हो गया। दूसरा एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं, देख लेते हैं। धन धन ओष्ठ, यहाँ पे क्या होगा, आ और यहाँ से ओ, दोनों मिलकर बनाएंगे औ। यहाँ पे क्या बचेगा, धन हलंत लगाएंगे और यहाँ पे ओष्ठ, और ये ता को पूरा करेगा, औ की मात्रा लगेगी, क्या बनेगा, दंतोष्ठ। इस प्रकार जो है हम लोग इसको वृद्धि स्वर संधि को अपने बुक से सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। और अब आते हैं ट्रिक पर। ट्रिक है या आप समझ लीजिए कि एक लॉजिक है, आप लगा सकते हैं कि जितने भी वृद्धि स्वर संधि के आपको एग्जाम्पल मिलेंगे उन सभी में आपको औ की मात्रा दिखाई देगी।
दिखाई देगी। यानी कि अगर किसी भी शब्द में औ की मात्रा लगी है, यानी कि वृद्धि हो गई है, औ की मात्रा लगी है, वहाँ पे उन सभी शब्दों में लगभग जो है वृद्धि स्वर संधि होती है। अगर आपके एग्जाम्पल मान लीजिए एग्जाम में पूछा जाए कि वनौषधि में कौन सी संधि है या फिर दंतौष्ठ में कौन सी संधि है, तो आप औ की मात्रा देख के पहचान जाएंगे। ज़्यादातर जो है वृद्धि स्वर संधि में इस प्रकार के एग्जाम्पल होते हैं। जैसे अभी हमने जितने भी एग्जाम्पल बताए थे, सदैव, तथैव, वनौषधि, जितने भी आपने एग्जाम्पल देखे हैं, दंतौष्ठ, इन सभी एग्जाम्पल में क्या था कि औ की मात्रा थी। तो इस प्रकार हम लोग जो है, ये लॉजिक है, कोई ट्रिक नहीं है, पहचानने का एक तरीका। ज़्यादातर क्वेश्चन आपको यहाँ से सही मिलेंगे। तो उम्मीद करते हैं आपको वृद्धि स्वर संधि पसंद आई होगी, और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका।